हेलो श्रेंट्स वेल्कम दू रोकेंग गुरू इसके बार हमने तडी एड़ एड़ ब्लोक एलिमेंट्स में एलिमेंट्स को अरेंज किया था उनका एक्टोमिक नंबर निकाल लेंके लिए ट्रिक्स परहें थी साथ में दो फिजिकल प्रॉपर्टिस पड़ी सबसे पहले हम दूसरा हमने बढ़ा था आयो नाइशन एंतल्पी अब आगे बढ़ते हैं थार्ड है हमारा फिजिकल प्रॉपर्टी लेक्रोनिक कॉंफिगरेशन तो सबसे पहले हम जनरल एलेक्रोनिक कॉंफिगरेशन पढ़ते हैं सीरीज के एक्वाडिंग फॉर 3D सीरीज जनरल एक्र फॉर 6D सीरीज एलेक्रोनिक कॉंफिगरेशन होगी 6D 1 to 10 पॉर एस 1 to 2 अब हम सबसे पहले 3D सीरीज की जनरल एलेक्रोनिक कॉंफिगरेशन पढ़ रहे हैं तो हमने 3D सीरीज के एलिमेंट को यहां पर अरेंज किया हुए है पहला एलिमेंट हमाला इसका इंडियम जिसका कुझन आर्गन का इक्रमीक नमबर होता है 21 तो हम जानते हैं आर्गन हमारी एक गैस है और आरगन का इतन्यंछ नमबर होता है 18 तो इक टीन के बाद बाकी हम्हइं एलेक्रोन करने तीन लैक्रों ज्से में दो एक्रोन फिल होंगे ःक्रोन सु Turns являетсяard Personen के उर्गन की 奶ेंचोलिक इसमें वनेडियम के लिए 4s2 3d3 लेकिन इंपोर्टेंट आता है हमारा यहां पर क्रोमियम और कॉपर क्रोमियम की हमारी electronic configuration यहां पर हमने लिखे हो यह 4s1 3d5 लेकिन होनी तो यह 4s2 3d4 थी लेकिन हमने 4s1 3d5 क्यों लिखा है तो 4s1 3d5 इसलिए लिखा जाता है क्योंकि अगर हम यहां पर देखें तो हमारी d-orbital में पांच लेक्ट्रॉन्स फिल है यहांने हमारे d-orbital हाफ फिल्ड है और हाफ फिल्ड होगी की वैसे हमारे d-orbital जो होता है वो ज्यादा इस्टेपल रहता है यहांने हमारे element की stability इंक्री है और 4s orbital फुल फिल्ड है जिसकी वैसे अगर मैं stability की बात करों तो यहां पर क्रोमियम और मैंग्नीस में इस्टेविटी ज्यादा होगी मैंगनीशियम की आजाते हैं आगे आएरन पर आएरन का 4s2 3d6 को वाल्ट का 4s2 3d7 निकल 4s2 3d8 अब बात करेंगर कॉपर की तो फिल्ड से देखिए या ध्याद से कॉपर में 4s1 3d10 लेक्ट्रों से यहांने यहां पर 3d orbital जो है आपका कम् इस्टेविटी इंक्रीज हो सके है नेस्ट है हमारा जिंग जहां पर 4s2 3d10 यहांने 4s2 और भी हमारा कम्प्लीटी फिल्ड है और 3d orbital भी हमारा कम्प्लीटी फिल्ड है तो आपको याद रख लें कोपर और क्रोमियम में हमारा दी और अब दी आर्बिटल हाफ फिल्ड और कम्प्लीटी फिल्ड है उसकी ग्रांथ स्टेट में इंडक है इसे क्याक क्रांजिशन एलिमेंट क्या हमने प्रक्रवांच ट्र्ल पिल्ड देर« लिए वह घड़ और अब होगा वहारे अब्र live क्थायं में याँ पर तो वाद ान्ग क्या हमारे डासिशन में आध से तो यस यह हमारा transition element है क्यों transition element है क्योंकि हमने definition में एक point लिखा था कि element जो है अपनी ground state या excited state में अगर उसका d orbital complete field नहीं है तो वो हमारा transition element है तो जड़ा ध्यान से देखिए अगर copper की हम बात करते हैं तो copper mainly plus two oxidation state में ज्यादा मिलता है हमें यहाले mainly exhibit करता है plus two oxidation state में जिसकी वैसे उसकी electronic configuration हो जाएगी 4d9 और electronic configuration 4d9 क्या गोडिंग दी-orbital जो है वो partially field like completely field नहीं है और इसलिए हमारा copper होता है वो transition element के लगता है next question है हमारा arrange the following in their stability order हमें stability order में arrange करना है chromium और manganese को copper और zinc को तो जाद ध्यास रेखिए chromium की अगर मैं electronic configuration लिखता हूं तो वह होगी argon 18 4s1 3d5 और manganese की होगी argon 18 4s2 3d5 याने यहां पर दो partially field orbitals है लेकिन हम बात करें manganese की तो यहां पर एक completely field atomic orbital है और एक partially field तो इसका 4s1 3d10 और zinc के लिए argon 18 4s2 3d10 तो यहां पर भी जहां ध्यान से देखिए 3d10 orbital completely field है लेकिन 4s1 partially field है और अगर zinc की बात करते हैं जिसकी stability ज्यादा होगी उसका साइज चोटा होगा और जिसकी stability का होगी उसका साइज बढ़ा होगा और next physical property है हमारा oxidation state तो आपको पता होना चाहिए हमारे deep block के elements जो होते हैं वह variable oxidation state शो करते हैं तो अगर हम बात करते हैं इसकेंडियम की तो वह only plus 2 oxidation state शो करता है और zinc only plus 2 oxidation state शो करता है तो oxidation state याद अगना आप बहुत जरूरी है तो इसके लिए ध्यान से देखिए इसकेंडियम से एक order arrange हो रहा है 3,4,5,6,7 और इन से उपर के सारी oxidation state ये सारी element शो करते हैं और maxi oxygen state शो करता है आपका manganese plus 7 और तब यहां से जाते हैं तो 7 के बाद 6 6 के बाद जाद ध्यान से देखिए 5 missing है लेकिन 5 के बाद 4 आपका कबर हो रहा है फिर 4 फिर 2 और 2 यानि यहां पर 2,2,4 और 2,4 और यहां पर कोबाल्ट भी प्लस 4 शो करेगा यहां पर प्लस 6 शो करेगा आपका iron और manganese शो करेगा प्लस 7 तो आपको oxidation state याद रहनी चाहिए अब कुछ important points की बाद करते हैं जैसे हमने बात की scandium तो scandium जो होता है वो कभी भी प्लस 2 oxidation state शो नहीं करता है next only radium and osmium exhibit plus 8 oxidation state यानि पूरे D block elements में खाली radium और osmium जो है वो ही plus 8 oxidation state शो करते हैं यह पूछा जाता है important point है अब यहां पर हमारा question arise होता है कि in 3D series magnees show highest oxidation state why यहाने 3D series में magnees जो है वो highest oxidation state क्यों शो करता है तो इसका reason यह है कि जो oxidation state value होती है वो सम होता है s orbital और d orbital में present electrons का लेकिन सिर्फ up to magnees और magnees में total 7 electrons होते हैं 3D और 4s orbital में जिस वरे से magnees जो है वो plus 7 oxidation state show करता है next है हमारा enthalpy of atomization तो सबसे पहले यह पता होना चाहिए enthalpy of atomization क्या होता है तो आप जानते हैं हमारा कोई भी elements है उसमें atoms present है और उन atoms को अलग करने के लिए जो minimum amount की energy है required होगी वह होगी हमारी enthalpy of atomization और हमारी जो transition element होते हैं उनकी high enthalpy of atomization होती है क्यों होती है यह भी हमें पता हो जाएगे because of the presence of large number of unfilled electrons in their atoms याने जो हमारी transition elements होते हैं उनके जो atoms होते हैं उनमें large number of unfilled electrons present होते हैं और वो unfilled electrons क्या करेंगे वो strong interatomic interactions करेंगे जिसकी वैसे बहुत ही strong one form होंगे जिसकारण हमारी enthalpy of atomization जो होती है transition element की वो बहुत ही high होती है अब यहां पर हमारा question generate होता है कि in 3D series the enthalpy of atomization of zinc is lowest by याने 3D series में zinc की enthalpy of atomization lowest की होती है तो आप जानते हैं अगर हम zinc की electronic configuration लिए तो होगी argon 18, 4H2, 3D10 याने यहां पर सारे के सारे electron paired है याने zinc में कोई भी unpaid electron present नहीं है जिसकी वैसे वो interatomic bonding नहीं कर पाएगा, interatomic interactions नहीं कर पाएगा और उसी वादे से उसमें सिर्फ weak metal bonding present होगी इसका और इसकी enthalpy of atomization जो होगी वो बहुत ही कम होगी next है हमारा trend in stability of higher oxidation state याने higher oxidation में stability का trend क्या होता है तो जो higher oxidation state जो होती है किनकी transition element की वो stable होती है सिर्फ fluorine और oxygen के साथ और lower oxidation state जो होती है वो stable होती है iodine के साथ अगर हम example की बात करें तो vanadium 5 याने vanadium की 5 oxidation state जो है वो represent all होती है सिर्फ VF5 के साथ और जबके other halides जो है वो undergo hydrolysis to give oxo halides याने जो बाकी के है halides होते हैं वो hydrolysis हो जाते हैं और वो oxo halides form करते हैं जो VOX करी है अच्छा अभी अपने उपर एक बात की कि higher oxidation state जो होती है वो stable होती है सिर्फ fluorine और oxygen के साथ तो ऐसा क्यों उसका रिजन भी तो होना चाहिए तो इसी को अपने question बना है कि why highest oxidation state are stable with fluorine and oxygen तो इसका reason है due to strong oxidizing power of fluorine and oxygen कि fluorine की और oxygen के पास जो है strong oxidizing power होती है जिसकी वैसे वो high oxidation state के साथ stable होती है और यहीपर हमारा next question आता है कि all copper two positive highlights are known except the iodine यहने copper जो है बाकी सारे highlights के साथ CO2 positive form में प्रिजेट रहता है लेकिन iodine के साथ नहीं रहता है यहने copper iodide easily नहीं बनाता तो उसका reason है तो उसका reason है कि copper two positive जो है हमारा वो oxidize कर देता है आयोडाइड आयन को iodine molecule में यहां पर यह रहें two co2 positive plus four iodine इडिफ पर आप देख रहे हैं यहां पर कि यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर कॉपर जो है आपका उसकी plus one oxidation state है तो जो मैंनी copper one compound copper first compounds होते हैं वह unstable होते हैं aqua solution में जिसकी वैसे वह undergo होते हैं disproporation reaction में disproporation reaction के बारे पर आप जानते हैं होंगे वो reaction जिसमें same element का oxidation or reduction होता है वह होता है disproporation reaction जैसे यहां पर इस copper की oxidation state plus one इस copper की plus two और इसकी है zero तो एक ही element की एक ही reaction में दो अलाद अलाद oxidation state बन रहे हैं अप्रोडक्त में और अगर हम यहां पर बात करते हैं now in aqueous medium तो aqueous medium में जो copper two positive होता है वो more stable होता है copper positive से और क्यों होता है due to its high hydration energy than cu positive याने copper two positive की hydration energy जो होती है hydration enthalpy जो होती है वो ज्यादा होती है cu positive से ठीक है और next question है हमारा why is chromium two positive reducing and magnesium three positive oxidizing when both have before configuration अब सबसे पहले तो question समझे है यहां पर बोला है CR two positive जो है वो reducing है याने reducing agent है और सबसे पहले आपको reducing agent और oxidizing agent में difference बता होना चाहिए तो वो species जो दूसरे को जाके reduce कर दे और खुद oxidize हो जाए वो होते reducing agent एक्जामपल से बात करते हैं जैसे आप जानते पोस्ट में डाकिया डाकिया क्या गाम होता है डाग लाना लेकिन क्या वो लेटर लाके अपने पास रख लेता है नहीं पोस्ट में बोलने हैं उसको वो हमारा पोस्ट हमें लाके देता है से उसी तरह reducing agent होते हैं वो सामने वाली species को reduce कर देते हैं और खुद oxidize हो जाते हैं यहाने यहां पर CR2 positive oxidize हो रहा है और Mn3 positive reduce हो रहा है और Mn3 positive Mn2 positive में क्यों convert हो रहा है जबके दौनों की same configuration है D4 configuration तो अब हम इसको solve करते हैं जरा ध्यान से देखिए तो अगर हम Chromium 2 positive की बात करते हैं तो Chromium 2 positive में उसकी electronic configuration है D4 लेकिन अगर वो oxidize होगा तो उसकी electronic configuration क्या हो जाएगी? D3 हो जाएगी यानि उसमें loss of electron हो जाएगा तो D3 configuration से Chromium को क्या फाइदा हुआ तो आप एक बास जानते है crystal field theory के wording हमारे D orbital दो different orbitals में divide होता है T2G और Teg जिसमें T2G में 3 orbitals present होते है Dxy, Dyz और Dx से और से EG में D orbital 2 orbitals में divide होते हैं तो जब हम crystal field theory के according Chromium 3 positive के electrons को fill up करते हैं यानि D3 के electrons को fill करते हैं तो उसमें हमारा T2G जो atomic orbital होता है वो हमारा half-fade रहता है और उसके half-fade होने की पैसे क्या होगा Chromium की stability increase होती है और यही reason है Chromium का oxidize होना और यह reducing agent कहलता है अगर हम बात करते हैं Magnes 3 positive की तो हमारा Magnes 3 positive oxidizing agent है यानि दूसरे को oxidize कर रहा है और खुद reduce हो जाता है खुद reduce का मतलब addition of electron और अगर Magnes 3 positive में electron add होता है तो हमारी configuration होता है MN2 positive और MN2 positive होने के current जो हमारी Magnes 2 positive की electronic configuration होगी वह होगी D5 और आप जानते हैं D5 में जो आपके electrons है वो 5 electrons fill होगे D orbital में और आपका D orbital partially filled होगा और आप जानते हैं Partially filled atomic orbital ज्यादा stable होता है तो अपनी stability को increase करने के लिए यहां पर chromium और Magnes दोनों ही अपना reduction और oxidation करते हैं तो यहां पर chromium अपना oxidation करता है और Magnes अपना reduction करता है और दोनों behave करते हैं reducing agent और oxidizing agent की तरह यहां पर हमने answer लिख दिया है एक बार मैं आपको रीड करके बता हैं chromium 2 positive has D4 configuration while acting as a reducing agent क्यों? it get oxidized to CR2 positive reducing agent ते इस भी oxidized हो रहा है CR3 positive में और इसकी electronic configuration क्या होगी? B3 configuration होगी क्रिश्टल फेट थेओरी के according T2G orbital जो होंगे वो क्या होंगे? half-feld होंगे जिसकी वैसे यह more stable configuration रहेगी और अगर हम बात करते है Magnes 3 positive की तो Magnes 3 positive क्या हो रहा है? वो oxidizing agent है यहारे उसमें reduction हो रहा है reduction का मतलग addition of electron और electron add only की वैसे यह Magnes 2 positive formation हो रहा है जिसकी वैसे इसकी configuration है D5 configuration and due to half-feld configuration ml2 positive is oxidizing agent बहुत easy था थोड़ा सा समझना है easily हो जाएगा तो यहां पर हमने कुछ और physical properties कवर किये next lecture में मैं बाकी physical property कवर करते हुए साथ में आपके D block elements के कुछ compounds के वारे में बात करूँगा और हमारे D block elements next lecture में complete हो जाएगा और फिर हम स्कार्ट करेंगे F block elements Thank you for watching our video अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगे तो हमारे चैनल को like करिए share करिए subscribe करिए स्कार्ची बाल अच्छे स्कार्ची और अगर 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 एम जाएग